बहुत गलत है आप जितना वोलती हो उतनी में कथा लपेटती हूँ वे आप बोला मत करो जादा बात करना बंदी नहीं होती हो महराज अरे चुप हो जाओं कितना बोलती हो बार बार समझाती हूँ एक बार ने समझ में नहीं आता आपके सांती में बेटी नहीं हो थोड़ी देर अब टाइम खराब करना है क्या है अब टाइम निकाल के आई हो तो सांती में बेटी नहीं हो और छे बज़े के बाद जितना बोलना है तल से रोकूँ भी नहीं उतना बोलना आप बुलिवाल कृष्ण भगवान की मारास्री शुकुदे भगवान वर्डन करते है रजन परिक्षत बड़ी पावंचर्चा श्रवड कर रहे थे उद्धव गोपी शम्माद भगवान केप्रिय सखा उधों गोपियों को समझाने के लिए गए थे लेकिन उद्धव का ज्यान दूल हो गया गोपियों ने उधों को एक बात समझाई थी के उद्धव आप जिसे कहते हो ना कि वो ब्रह्म है उस ब्रह्म को मेंने जरासी छाच पेना चायों मैया यह सोदा ने कही है के उद्धव यह शेया परमात्मा कहते हो से मैंने अपना इस्तनपान कराया है उद्धव का ज्यान दूल हो गया और गोपियों ने वड़ी प्यारी वात कही के उद्धव उद्धों मन न वहे दसबीस एक मन हतोस गयो श्याम संग अवको राधे इस उद्धों मन न वहे एक ही मन था वो श्याम संदर लेके चले गए अब दूसरा है नहीं जो मैं आपके ज्यान की परिवासा सीख सके भाईया यहां उद्ध महीनों तक रुके बापस आए यह जो जरा सिंद की बेटियां हैं अस्ति और प्राप्ति जो कंस की पतनिया थी वो अपने पिता जरा सिंद के पास पहुँची और जवाब दिया पिता जी आपके रहते हुए आपकी बेटियां रड़ापा भोग रही हैं यह तो गलत है जरा सिंद ने सत्रे वार मतुरा नगरिया पर हमला बोला अठार में वार काले बन को लेके गया तो भगवान काले बन को देख के रड़ छोड के भागे हैं उसी दिन गोवित्न का नाम पड़ गया रड़ छोड़ बोले रड़ छोड़ भगवान की रड़ छोड़ के भागे एक प्रवर्षड नाम की गुफा में प्रभू ने प्रवेश किया जहां मानधाता के पुत्र मुझकुंद जी सो रहे थे भगवान ने अपना पीतांबर मुझकुंद जी के ऊपर डाल दिया कालेवन पीछे पीछे गया भगवान तो अंदर गुफा में गुस गए लेकिन कालेवन ने विचार किया कि ये कृष्ण है तो कसके क लात जमाई है मुझकुंद जी में जैसे ही मुझकुंद जी के नेत्र खुले कालेवन जलकर के भसम हो गया क्यों क्यों कि माराज जब देवताओं का रदैतियों का युद्ध चल रहा था तो ये राजा महीनों तक बरशों तक जगे जब युद्ध समापन हुआ तो देवताओं नहीं ने वरदान दिया था कि जाओ आप उस गुफा के अंदर सोना जाके लेकिन जो आपको कच्ची नीन जगा देगा वो आपके नेत्र खुलते ही भसम हो जाएगा तो कालेवन भसम हुआ हुआ भगवान ने मुझकुत जी को दर्शन दिये बहाँ जरासिन ने उस गुफा के चारों तरफ आग लगबा दी भगवान बहाँ से कूदे हैं समंदर के अंदर एक नगरी बसाई है प्रभू ने जिस नगरी का नाम है द्वारिका ये भागवत रहश्य का प्रमान है कि द्वारिका की लंबाई है साड़े चार सो कोस और चोडाई है डाई सो कोस इतनी लंबी चोड़ी थी द्वारिका नगरी भगवान के बड़े भहिया जिनका नाम है बलराम उनकी साधी आनर्त देश के राजा है आनर्त उनके लड़के का नाम है रेवति उनकी बिटिया को नाम है रेवति जो राजा आनर्त की नातिन है रेवति उनकी साधी भगवान के बड़े भहिया बलराम जी के साथ में हो जब प्रभू की साधी हो गई अब भगवान की साधिया आने लगी तो प्रभू का पहला बिबाह कब कैसे कापर और किसके साथ में हुआ है एक सेगर पे राम रहीज भीया पर चलग इसी गाउफाल से और बंडारे में एक टीन रिफाइड दे रहे हैं एक से एक रुपए उपेंदर कुमार भाया हीरा पुर्षे शनौफ शरी मलिखान सिंजी सौर पे शिंटू यादब मुबारक पुर्षे आई हुए और ये एक क्यावन रुपए और एक चान्दी का सिक्का सुकबीर शिंबईया और अलू भईया के तरफ से जो चान्दी का सिक्का प्रदान किया गया भगवान से कामन करती हो ही गोविंद ऐसे भाईयों के घर में हमेशा सोने चान्दी के बंडार भरे रहे ठाकर जी की अशीम अनकंपा बनी रहे जो भीक्षाय हों को पुर्ड होती रहे और मा भगवती करपाद रिष्टी बनाई रखे हमेशा धरम के कार्यों मेंन के हाथांगी को बढ़ती रहे एगोविंद ऐसे कामना है बोलिवाले क्रिष्ण भगवाने की मेरे भईया भगवानम भीस्मक शुताम रुकमिडीर चिरानानम राच्छ सनेन विधानेन उपए इती सुरुतम एक राजा हुए हैं विदर्वदेश के जने कुन्दनपुर का राजा भी कहा जाता है जिनका नाम है भीश मकक उनके वेटों में एक बिटिया है जिसका नाम है रुकम्डी रुकमडी दिखने में बहुत सुन्दर है एक दिन रुकमडी सक्षियों के साथ में छिपा छिपी का खेल खेल रही है तो रुकमडी की माने देखा जबाब दिया बेटी तो बहुत सुन्दर है वे रुकमडी से कहती आली जो खेल में आनन्द नाया वे क्यों तु दिखने में तनी सुन्दर है सुनले आली ये तो मेंने माना दी दी और सुन्दर ता बरपूरे और ये तो में मान गाम की है अमरा क्या गेशुपूरे ये तो मेंने माना दी दी सुन्दर ता बरपूरे है ये तो में मान गाम की हमरा क्या गेशुपूरे शुपूरे पिटिया को गोदी में साले सौत को ला लगी पिटिया साले के मां करे पिता कौं माई के में डोले वकरे सिंहार क्राओ सिंहार तो क्या कद़ा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो नहां है रहला पाल मेट जो को तो अ it आंग दांग चन न न न न योवे मलियागिरी के पाशन लगाओ जेर सांप कोड़ाएं कमोवे शाय तम परिवरी दून दुवाओ काउनी पाले ते हरे परेवां काउनी पाले पपया मोर एप पून में आदवने दिल में पालो जुई मा धोरा गोड़न न नहीं सोर नारे ओ नारे सोही कीरे पितिये जो भी दना ने के लिग नहीं बनाए इसली थी पिताता कीरे नहीं हिए जाय तमंकरी ओ लाग नहीं बाए बोली को नहीं ना लेकी भाईया महराज रुकमणी जब दहीरे दहीरे बड़ी हो रही है तो रुकमणी की माने माने बोली कीरे लाज